नमस्ते विद्यार्थियों, JCERT के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। विद्यार्थियों, सामाजिक विज्ञान विषय के अंतर्गत हम आठवीं कक्षा के इतिहास विषय का अध्ययन कर रहे हैं और हमारे समक्ष यह दूसरा चैप्टर है जिसका नाम है व्यापार से साम्राज्य तक। तो बच्चों, आपके JCERT पाठ्यपुस्तक के पेज नंबर चौदह से यह चैप्टर उपलब्ध है और विशेष करके इस चैप्टर में आपको इस बात की जानकारी दी जाएगी कि किस प्रकार से मुग़ल सल्तनत के समाप्त होने के पश्चात इस देश में विदेशी शक्तियों का प्रवेश होता है। विदेशी शक्तियाँ हमारे देश में व्यापारी बनकर आती हैं और धीरे-धीरे वे साम्राज्य निर्माता बन जाते हैं और लगभग समूचे भारतीय उपमहाद्वीप पर उनका कब्जा हो जाता है। तो चलिए हम लोग इसको, इसकी शुरुआत हम करते हैं और देखते हैं। चलिए स्क्रीन पे आपके समक्ष देखिए, आपके पेज नंबर चौदह की कुछ पंक्तियाँ यहाँ पे अलग से मैंने उद्धृत करके दर्ज की हैं। औरंगजेब की मृत्यु के पश्चात यानी कि 1707 के बाद योग्य उत्तराधिकारियों के अभाव में, यानी कि उनके बाद के राजा चूँकि अच्छे नहीं हुए, इसीलिए मुग़ल साम्राज्य यानी कि मुग़ल एम्पायर कमज़ोर होता चला गया। तब मुग़ल सूबेदार और बड़े ज़मींदारों ने अपनी अपनी क्षेत्रीय सत्ता कायम कर ली और ये क्षेत्रीय सत्ता कायम हुआ था बच्चों लखनऊ में, हैदराबाद में और बंगाल जैसे क्षेत्रों में। ठीक है, तो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं यहाँ पे मुग़ल शासकों की हायरार्की यहाँ पे दी हुई है, जहाँ बाबर से शुरू करके औरंगजेब तक के पीरियड का उल्लेख है। तो बाबर और हुमायूं तो आरंभिक हैं शासक, उनके समय में साम्राज्य विस्तार उतना नहीं हुआ था, लेकिन बाद में अकबर, जहांगीर और शाहजहां तक आते आते मुगलिया सल्तनत काफ़ी बुलंदी पे था और उस समय भारत की केंद्रीय सत्ता बहुत मजबूत थी। लेकिन धीरे धीरे बच्चों औरंगजेब के समय तक स्थिति धीरे धीरे बिगड़ना शुरू हो गई थी। औरंगजेब के समय से ही केंद्रीय सत्ता पर भारतीयों का भरोसा जो है वो कम होता चला गया था। तो आगे बच्चों देखिए, औरंगजेब के बाद के कुछ मुगल शासकों का भी जिक्र यहाँ पे है। इन नामों को आप ध्यान से देख लीजिएगा, जिसमें बहादुर शाह प्रथम हैं, जहांदार शाह हैं, आगे मोहम्मद शाह, अहमद शाह, आलमगीर टू हैं, शाह आलम टू भी हैं जो कि बक्सर की लड़ाई में शामिल हुए थे। उसके बाद अकबर टू और सबसे अंत में है बच्चों बहादुर शाह जफर, जिनको बहादुर शाह टू भी कहते हैं। इनको देश निकाले की सज़ा दी गई थी, इनको एग्जाइल दिया गया था और इनको बर्मा के रंगून जेल में भेज दिया गया था। तो इस तरह से मुग़ल सल्तनत की समाप्ति बहुत ही बेदर्दी से होती है।
अब बच्चों मैं आपको बता देता हूँ कि जो विदेशी कंपनियाँ भारत आई उसके आने के क्रम को भी आपको समझना होगा, तब आप इतिहास को बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। जैसे बच्चों पुर्तगाली सबसे पहले भारत आ गए थे और ये आए कहाँ थे? ये केरल राज्य के कालीकट क्षेत्र में आए थे। तो चौदह सौ अंठानवे इनके आने का समय है। बाद में बच्चों हॉलैंड यानी कि नीदरलैंड के रहने वाले जो लोग डच कहलाते हैं, ये पंद्रह सौ पंचानवे में आए थे। तो ये ज़्यादातर ये भारत में प्रवेश नहीं किए, ये ये तो चले गए थे मैक्सिमम मलेशिया इंडोनेशिया की ओर, लेकिन थोड़े समय तक ये भारत में आए थे। अंडमान निकोबार क्षेत्र में भी इनका प्रवेश हुआ था। आगे बच्चों अंग्रेज़ों का इसी सिलसिले में आप नाम आता है 1600 में, और उसके बहुत साल के बाद फ्रांसीसी यानी कि सोलह सौ चौंसठ में। तो ये क्रम भी आपको याद रखना होगा। इसी बीच बच्चों आप लोगों को याद रखना होगा महारानी एलिजाबेथ प्रथम को लेकर के। एलिजाबेथ नाम बच्चों कई बार आपके समक्ष आएंगे, लेकिन मैं बता देता हूं कि हम एलिजाबेथ प्रथम की बात कर रहे हैं, द्वितीय की बात नहीं कर रहे हैं। महारानी एलिजाबेथ द्वितीय तो अभी भी हैं, उनका जन्म 1926 का है। जो देखिए फोटो में जो राइट साइड है वो एलिजाबेथ प्रथम है, उनकी बात हम नहीं कर रहे हैं। वो जो चौदहवीं शताब्दी के अंत में जिनका जन्म हुआ था, 1533 जन्म है और मृत्यु है 1603 में। तो इन्हीं के समय में ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन हुआ था। तो अब चलिए बच्चों हम लोग सीधे सीधे अब टेक्स्ट बुक पे आ जाते हैं और देखते हैं कि हमें कौन-कौन सी महत्वपूर्ण जानकारी यहाँ से प्राप्त होती है। तो इन बातों को तो बच्चों मैंने बता दिया कि औरंगजेब की मृत्यु के बाद परिस्थितियाँ बहुत ख़राब हो गई थी देश की, और क्षेत्रीय जो हैं शासक वो उभर गए थे। ये भी मैंने आपको बता दिया कि पुर्तगाली और डच जो हैं वो पहले से भारत में जमे हुए थे और अंग्रेज़ों को उनका सामना करना पड़ा था। ठीक है, तो इस संघर्ष में अंततः अंग्रेज़ों की जीत हुई और यहाँ के व्यापार एवं राजनीति पर इनका एक छत्र अधिकार कायम हो गया। अंग्रेज एक व्यापारिक कंपनी से इतने विशाल साम्राज्य के शासक कैसे बने, इस अध्याय में हम ये जानने का प्रयास करेंगे। तो बच्चों चलिए अभी पेज नंबर चौदह पर ही हम हैं, ईस्ट इंडिया कंपनी का आगमन। इसमें आप देख सकते हैं इंग्लैंड की महारानी एलिजाबेथ, जिनके बारे में मैंने आपको जिक्र भी किया। तो बच्चों यहाँ आप देख सकते हैं इंग्लैंड की महारानी एलिजाबेथ प्रथम के समय में इंग्लैंड के कुछ व्यापारियों ने मिलकर एक व्यापारिक कंपनी की स्थापना की। बच्चों आज जैसे बड़ी-बड़ी कंपनियां होती है वैसे ही कंपनी है ना, लेकिन ईस्ट इंडिया कंपनी आरंभ में कोई बहुत बड़ी कंपनी नहीं थी। इस व्यापारिक कंपनी का नाम था the Governor and Company of Merchants Trading into the East India Company. कहने का मतलब बच्चों कि एक ऐसी कंपनी बनाई गई जिसको यह अधिकार दिया गया कि तुम लोग चले जाओ पूर्वी देशों में, ना सिर्फ भारत में बल्कि आप लोग इंडोनेशिया, मलेशिया, चाइना वाले क्षेत्र में चले जाओ और उधर जाके तुम लोग व्यापार करो, ठीक है। और इस कंपनी की स्थापना हुई 31 दिसंबर 1600 को, और एक प्रकार से चार्टर था, एक प्रकार से चार्टर यानी कि एक तरह से ए, मतलब वहाँ की जो महारानी है उनका अधिकार पत्र था कि आप अधिकार पूर्वक जाइए और उस क्षेत्र में काम कीजिए, है ना, वहाँ से सामानों को खरीदिए और उसको बेचिए। कहाँ? इंग्लैंड में, ठीक है बच्चों। तो लेकिन एक बात आपको यहाँ समझना होगा कि जैसे कि इंग्लैंड एक देश है, उसी तरह से फ्रांस एक अलग देश है, स्पेन एक अलग देश है, पुर्तगाल एक अलग देश है। तो इंग्लैंड की महारानी के आदेश को इंग्लैंड के लोग मानेंगे। वो घोषणा पत्र जो है वो इंग्लैंड के लोगों के लिए था, ना कि वो किसी अन्य देश के लिए। इसीलिए जो दूसरी कंपनियां इस क्षेत्र में पहले से आ चुकी थी, भारत वाले क्षेत्र में, उनके साथ तो संघर्ष हुआ। ठीक है बच्चों, आगे देखिए, ईस्ट इंडिया कंपनी से प्रतिस्पर्धा करना पड़ता था, है ना। इस चार्टर के तहत ईस्ट इंडिया कंपनी समुद्र पार जाकर नए देशों की खोज एवं व्यापार कर सकती थी, परंतु इस चार्टर के तहत दूसरे व्यापारिक देशों को पूरब के बाजार से व्यापार करने में प्रतिबंधित नहीं किया जा सकता था। कहने का मतलब कि हम पुर्तगाल के व्यापारियों को कैसे कहेंगे कि तुम भारत से व्यापार मत करो, वो तो करेगा ना, है ना। ईस्ट इंडिया कंपनी के भारत आगमन से पहले ही 17 मई चौदह सौ अंठानवे ईस्वी को, माने लगभग मतलब 100 साल, 200 साल पहले, 100 साल पहले, है ना, वास्को डिगामा नामक पुर्तगाली नाविक उत्तमाशा अंतरीप होते हुए कालीकट पहुंच गया था। हॉलैंड वासी भी व्यापार के उद्देश्य से भारत पहुंच चुके थे। तो भारत में उस समय बच्चों मुख्य चीज़ क्या था? उच्च कोटि का रेशम था, उच्च कोटि का सूती कपड़े थे, काली मिर्च था, लौंग, इलायची, दालचीनी, बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी जो कि यूरोप के व्यापारों मतलब मंडियों में उसकी खूब डिमांड थी। तो इसीलिए ये लोग चाहते थे कि भारत से वो लोग का व्यापार फले फूले। ठीक है बच्चों, अब आप यहाँ पे आप स्क्रीन में देख सकते हैं इंग्लैंड से भारत आने का रास्ता। आप बच्चों ये कोई आसान काम नहीं है। आज तो लोग प्लेन में बैठ जाते हैं और छः घंटे में लंदन पहुंच जाते हैं, लेकिन बच्चों एक बहुत ही कठिन यात्रा जिसमें छः महीने का समय लगता था। बच्चों यहाँ आप तस्वीर में देख सकते हैं, यहाँ भारत भी दिखाई दे रहा है जो कि एशिया में है, और यूरोप भी दिखाई दे रहा है, यूरोप में इंग्लैंड है, और यहाँ बच्चों अफ्रीका भी दिखाई दे रहा है। अफ्रीका का सबसे जो दक्षिणतम बिंदु है उसको हम लोग कहते हैं केप ऑफ गुड होप, यानी कि उत्तमाशा अंतरीप। इस अंतरीप को क्रॉस करके लगभग पाँच से छः महीने की बहुत कठिन और जोखिम भरी यात्रा करके लोग भारत तक आते थे। तो भारत के लोग ऐसा कभी नहीं सोचे होंगे कि इंग्लैंड जैसे देश में जाना है और वहाँ व्यापार करना है, लेकिन उन लोगों ने ऐसा सोचा और ऐसा किया भी। तो बच्चों कुछ उन लोगों के मन में शुरू से ही रहा होगा कि हम लोगों को सिर्फ व्यापार ही नहीं करना है, बल्कि जहाँ हो सकेगा हम लोग को शासन में भी वहाँ पे कोशिश करना है शासन में दखल देने का। तो चलिए हम लोग और आगे देखते हैं कि ईस्ट इंडिया कंपनी की क्या गतिविधियाँ होती है। ईस्ट इंडिया कंपनी बंद तो जाती है, लेकिन आगे क्या गतिविधि होती है। तो बच्चों यहाँ पे आप तीन तस्वीरों को ध्यान से देखिए। जो सबसे ऊपर में जो तस्वीर है उस समय के, यानी कि जिस समय अंग्रेज भारत आना शुरू हो हुए थे, उस समय भारत में मुग़ल सम्राट कौन थे? जहांगीर, जिनको शाहजादा सलीम भी बोला जाता है। और उसके ठीक नीचे जो आप तस्वीर देख रहे हैं बच्चों, वो इंग्लैंड के राजा जेम्स प्रथम की तस्वीर है। और बिल्कुल राइट साइड जो ब्लैक कोट में आप देख रहे हैं, कैप्टन विलियम हॉकिंस हैं। इन्हीं कैप्टन विलियम्स हॉकिंस को ब्रिटेन के जो राजा थे, इंग्लैंड के राजा थे जेम्स प्रथम, उन्होंने आदेश दिया कि आपको जाना है मुग़ल दरबार यानी जहांगीर के दरबार, और वहाँ पे राजदूत यानी कि एम्बेसडर का काम आपको करना है। तो देखिए, भारत में व्यापारिक कोठी स्थापित करने के लिए ब्रिटेन के सम्राट जेम्स प्रथम ने 1608 ईस्वी में कैप्टन हॉकिंस को राजदूत बनाकर जहांगीर के दरबार में भेजा था। जहांगीर तब के मुगल शासक थे। तो बच्चों यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने एक छोटा सा नक्शा भी बनाया है भारत के पश्चिमी क्षेत्र का, जहाँ पे आप देख सकते हैं सूरत शहर है, जिसको हम लोग डायमंड सिटी ऑफ इंडिया भी कहते हैं। और इसी सूरत शहर पे में जो है कि कैप्टन विलियम हॉकिंस का हेक्टर नाम का जहाज़ आके खड़ा हुआ था। कब? 24 अगस्त 1608 को। और यहाँ से फिर एक लंबी और कठिन यात्रा पैदल तय करके जाना था आगरा। देख रहे हैं बच्चों, आगरा कहाँ है और सूरत कहाँ है, आप इस नक्शे में देखकर समझ सकते हैं। तो अंग्रेज़ों ने कितना रिस्क उठाया था वो भी आपको समझना है। लेकिन बच्चों, पुर्तगालियों के चलते जो है कैप्टन विलियम हॉकिंस को इसमें सफलता नहीं मिली थी। और आगे क्या हुआ सो आप देखिए। आगे सर थॉमस रॉ का नाम आता है। यहाँ पे सर थॉमस रॉ की तस्वीर है। Sir Thomas Roe East India Company की स्थापना कब हुई थी बच्चों? सन 1600 में। विलियम हॉकिंस जहांगीर के दरबार में कब गए थे? 1608 में। लेकिन विलियम हॉकिंस को सूरत में फैक्ट्री खोलने की अनुमति नहीं मिली। ऐसा पुर्तगालियों के षड्यंत्र के कारण हुआ था। तब इंग्लैंड के राजा ने सर थॉमस रॉ को भारत भेजने का फैसला किया। तो जब थॉमस रॉ आए तब क्या हुआ देखिए। सर थॉमस रॉ 1615 से 1618 यानी कि कुल तीन वर्ष मुगल दरबार में रहे। थॉमस रॉ अपने साथ ढेर सारे गिफ्ट लेकर गए थे, यानी इंग्लैंड से गिफ्ट लेके आए थे इंडिया, भारत, है ना। जहांगीर इससे काफ़ी प्रभावित हुआ था। थॉमस रॉ शहजादा खुर्रम, जिसको कि हम लोग शाहजहाँ कहते हैं, खुर्रम से भी मिले, जो बाद में शाहजहाँ के नाम से जाने गए।
अंततः सर थॉमस रॉ ने सूरत में, सूरत यानी कि बच्चों आज का गुजरात, सूरत में फैक्ट्री खोलने का शाही फरमान प्राप्त कर लिया। तो बच्चों आज इस वीडियो में इतना ही। आप लोग ये समझ गए कि कहाँ पे कंपनी की स्थापना हुई, किसके आदेश से कंपनी की स्थापना हुई। आपने ये भी समझ लिया कि किस किस तरह से प्रयास करके भारत में उन लोगों को आना पड़ा, यानी कि इंग्लैंड वालों को आना पड़ा, और इसमें सर थॉमस रॉ की क्या भूमिका है, विलियम हॉकिंस की क्या भूमिका है, और इंग्लैंड के जो राजा हैं उनकी क्या भूमिका है, महारानी एलिजाबेथ की क्या भूमिका है, और उस समय के जो भारतीय मुग़ल शासक थे उनकी क्या भूमिका थी। तो कई बातों का ताना बाना है बच्चों, सभी चीज़ों को एक साथ समझने का प्रयास करिएगा और इसको याद करने का नहीं बल्कि इसको समझने की कोशिश कीजिएगा। तो ठीक है बच्चों, इस वीडियो के माध्यम से मैंने इस दूसरे चैप्टर जिसका नाम है व्यापार से साम्राज्य तक, इसको भली भांति मैंने शुरुआत करने का प्रयास किया है। आप अच्छे से समझने की कोशिश कीजिए, निश्चय ही आपको आने वाले समय में जो मैं वीडियो उपलब्ध कराऊंगा उसमें आप रोचकता के साथ साथ जानकारीपूर्ण वीडियो होंगे और आपको टेक्स्ट बुक के अलावे भी इसके माध्यम से, इन वीडियोज़ के माध्यम से बहुत कुछ जानकारी प्राप्त होगी। बावजूद उसके बच्चों आप लोग टेक्स्ट बुक पे बने रहेंगे और जो महत्वपूर्ण बातें लगेंगी उनको आप नोट भी करते जाएंगे। ठीक है बच्चों, जय हिंद बच्चों।